आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है, निम्नलिखित समाकलनों का मान ज्ञात कीजिए। दिया गया प्रश्न है, समाकलन साइन का वर्ग x गुणा cos की घात तीन x dx। तो अब इसे हल करें तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा i के बराबर ले लेते हैं इसे, और ये क्या है, साइन का वर्ग x गुणा cos की घात तीन x dx। तो दोस्तों कभी भी ऐसे प्रश्न दिए गए हों हमें तो हम क्या करते हैं कि जिसकी घात विषम है उसे प्रतिस्थापित करते हैं t से। जैसे यहाँ पे साइन का वर्ग x है और cos की घात क्या है, विषम है, तो यहाँ पे हम साइन को प्रतिस्थापित करेंगे t से। कैसे, देखिए समाकलन, जिसे हम लिख सकते हैं साइन का वर्ग x गुणा cos का वर्ग x गुणा cos x dx, ये हो जाएगा। तो cos का वर्ग को भी हम साइन में परिवर्तित करते हैं पहले, तो cos का वर्ग थीटा बराबर क्या होता है, एक ऋण साइन का वर्ग थीटा, ये हो जाता है। तो अब देखिए इसे कैसे परिवर्तित करेंगे, ये हो जाएगा साइन का वर्ग x गुणा एक ऋण, यहाँ पे cos की जगह पे एक ऋण साइन का वर्ग x गुणा cos x गुणा dx, ये आ गया। तो अब देखिए दोस्तों, यदि हम साइन को t में मान लें, साइन का प्रतिस्थापन कर दे t से, तो क्या होगा, t मतलब साइन का अवकलन क्या होगा, cos x dx, तो cos x dx की जगह पे t आ जाएगा, dt आ जाएगा dt। तो यहाँ पे मान, तो यहाँ से इसे हल करने के लिए हम मान लेते हैं कि माना sin x, माना sin x बराबर क्या हो, t हो, तो इसका अवकलन क्या होता है, cos x गुणा dx बराबर dt हो जाएगा। तो cos x का x dx, यहाँ पे देखिए cos x dx की जगह पे क्या आएगा, dt, और sin को हम किस में परिवर्तित कर देंगे, t में, तो t का वर्ग गुणा एक ऋण t का वर्ग गुणा dt। तो हल करने पे ये हो जाएगा समाकलन t का वर्ग ऋण t की घात चार dt। हल करेंगे, अलग अलग करते हैं इन्हें, समाकलन t का वर्ग गुणा dt ऋण समाकलन t की घात चार गुणा dt, इसका हल हो जाएगा। तो यहाँ से x की घात n का समाकलन x के सापेक्ष x की घात n धन एक पूरे का बटा n धन एक ये होगा। तो ये हो जाएगा t की घात तीन बटा तीन ऋण t की घात पाँच बटा पाँच धन c, जहाँ c क्या है, समाकलन अचर। तो t हमने किसे माना है, साइन को, तो ये हो जाएगा साइन की घात तीन एक्स बटा तीन ऋण साइन की घात पाँच एक्स बटा पाँच धन c। ये होगा i के बराबर अभिष्ट हल। धन्यवाद, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।